सबसे पहले मुझे इस तरह का केक चाहिए, जैसा कि तस्वीर में है हाँ, हम यह करेंगे ओ, केक, मैं इसे बनाने में एक मास्टर हूँ ओ, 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 क्या? आ, केक, मैं इसे अब बनाऊंगी मुझे बस थोड़ा सा आदा चाहिए कुछ अंडे ठीक है, और अब थोड़ी दूद भी अब मैं बैटर को मिक्स करूँगी ओ, कितना सुन्दर है है न मैगी? आटा क्यों बनाए? अगर तयार केक मेरे पास है देखो भी कितने अच्छे है ओ, नहीं, यह घर का बना नहीं है तोर से खरीदा हुआ केक ओ, यह बहुत भयानक है इस बीच मेरा प्रोफेशनल मिक्सर मेरे लिए आटा को तयार कर देगा हाँ, यही मुझे चाहिए इसे पांच बराबर भागों में विभाजित करना है और अब हमें रंग जोड़ने की जर्वत है? इस तरह से मैं दस्ताने पहन लेता हूँ और आटा अच्छे तरह से गुथूँगा अरे हाँ, अब हर केक अनोखा होगा यह कोई बड़ी बात नहीं है मेरा केक भी अनोखा होगा विशेश रूप से पीनट बटल के साथ हम इसे पहले केक पर फैलाएंगे फिर इस तरह से हाँ, और फिर दूसरे पर भी ऐसे मैं तोड़ा सा खा भी सकती हूँ कितना स्वादिस्ट है हाँ, अब यह तीसरे केक पर फैलाने का समय है मुझे एक और चमत चाहिए और सोफी को यह पता नहीं चलेगा हाँ, बहुती स्वादिस्ट है मैं की, तुम क्या कर रही हो ऐसा मत करो बेतर होगा देखो की मेरे पास क्या घर का बना जैम है मुझे लगता है मैं अपने पाई में पूरा जाल डालूँगी कितना सुन्दर है और अब देकुरेशन के लिए थोड़ा आटा ब्रांडे, मैस है और क्या खुश्बू है इसे आवन में डालने का समय है बस यहाँ थोड़ी देर रुको तब तक दादी एक जब की लेती है और यहाँ मेरा केक तयार है यह केक एक त्था घरने का समय है मैं अपने रंगीन क्रीम के साथ सारे लेयर्स को सजाऊंगा और यह रंग केक के रंगों से मेल खाएंगे क्रीम से बाहर को भी सजाए हाँ, इस तरह से और आब मुझे इसे एक विशेश स्पैचुला के साथ फैलाने की आवशक्ता है अरे हाँ, यह केक एक दम पफेक्ट होगा लेकिन यह सम नहीं है अम मैं एक मीठा इंदरधनुस बनाने जा रहा हूँ मैं इसे केक पर रखूँगा और जहां इंदरधनुस है, वहाँ एक यूनिकॉर्ण है हाँ, और साइज पर मेरे पास बादल और दिल होंगे ऐसा लगता है कि मैंने बहुत अच्छा कर लिया है यह पॉफेक्ट है यह मेरी गाड़ी है यह पाई मिकालने का समय है तयार है, क्या खुश्बू है यह सोफी को ट्रेट देने का समय है चलो दोस्तो, दादी यहाँ है अरे नहीं, उनकी पास ऐसे सुन्दर केक है लेकिन मेरा बिल्कुल भयानक है मैं इसे कैंडी M&M से सजाओंगी हाँ, यह बढ़िया रहेगा और यहाँ, देखो कितना सुन्दर लग रहा है सोफी, जल्दी से खाओ वाव, कितने सारे केक है कहां से शुरू करो इनी मेनी माईनी मो, तुम पहले हो चलो यह खाते है पर यह सूखा है कोक के बिना नहीं खा सकते माफ करना मैगी वाव, वह दादी की स्ट्रॉबेरी पाई है कितनी अच्छी महकारी है और यह बहुत स्वादिस्थ है दादी, मैं आपको प्यार करती हूँ वाव, यह क्या सुंदरता है मुझे तुरांट एक टुकड़ा चाहिए ओ वाव, यह इंदरधानूशी है और यह बहुत सौप्ट और स्वादिस्थ है और यह यूनिकॉर्ण भी बहुत स्वादिस्थ है मुझे विजिता के रूप में किसी चुनना चाहिए हम, शैपका केट जीतता है वह आतोल्या है ओ हाँ, मैं अपने काम को जानता हूँ अच्छा, तो ठीक है अब मुझे पॉपकॉर्ण चाहिए जैसे मूवी थेटर में होता है वह, क्या है आँ, पॉपकॉर्ण खैर मैं ऐसा कर सकती हूँ यहाँ कॉर्ण है नहीं, यहाँ विशिस अनाज की आवशक्ता है और मेरे पास है मैं फॉइल से बाउल्स त्यार करूँगा और अब मैं अच्छे से उनमें अनाज डालूँगा हाँ, और निश्चित रूप से तेल सबसे ताजा मैं उनमें अनाज डालूँगा हाँ, यह सही है मैं रंगों के बिना कहीं नहीं जा रहा हूँ वे पॉपकॉर्ण को सुन्दर बना देंगे यह एक यहाँ, एक यहाँ चलो, उनमें से एक इंद्रधनुस बनाते हैं और यह बर्णर का समय है सावधान रहना है यह विस्फोर्ट करने का समय है मुझे लगता है यह काभी है देखते क्या हुआ अरे हाँ, लाल पॉपकॉर्ण आप क्या कहते हो दादी आपको रंग कैसे लगे खेर, आपको कुछ नहीं पता है ओ, यह शेफ क्या जानते है मेरे लिए सब कुछ नैचरल होगा बस मैं अपनी नई गैजट के साथ अनाज निकालूंगी यह बिलकुल सही है आप पैन में थोड़ा मक्खन डालती हूँ वैसे यहां और भी डाल सकते है मैं इसे फैला दूंगी और यहां मकई डालूंगी और नीश्चित रूप से चीनी मेरी सोफी को मीठी चीज़े बहुत पसंद है ओ, ओ, हैसा लगता है कि प्रक्लिया शुरू हो गई है ओ, हाँ फ्राइंग पैन में अनाज फट रहे है यह तयार हो गया लगता है वाह, क्या खुश्बू है सब कुछ बढ़िया है यह सिक्रेट इंग्रेडियन का उप्योग करने का समय है मैं मार्शमर्ले को एक फ्राइंग पैन में पिगलाऊंगा जब तक कि वे फेश में ना बदल जाए और अब मैं वहाँ पॉपकॉर्ण भेजूंगा मैं सब कुछ अच्छी तरह से मिलाता हूँ मुझे पॉपकॉर्ण की एक चिपचिपी गेंद मिली है और यहाँ मुझे विभी निरंगों की पांच गेंदों की रूप में पॉपकॉर्ण मिले है यह पॉपकॉर्ण को एक कटोरे में डालने का समय है वाह, क्या सुन्दरता है तुमने क्या बनाया है सैम? क्या वो पॉपकॉर्ण है? हारे, यहलो, चलो बच्चों की तरह यह अच्छा है कि मेरे पास पॉपकॉर्ण है जिसे बस गर्म करने की जर्वत है ट्राइंग पैन पर पैकेज जालो और प्रक्रिया शिरू हो गए ओ हाँ, और टेंसन की कोई जर्वत नहीं है वाह, एक सकेंड रुको, ओवा गंद क्या है? अधर क्या हो रहा है? क्या? गन? ओ, लगता है यह फटने वाला है नीचे छिप जाओ ओ, मैगी, तुमने क्या किया है? पापकॉर्ण? मुझे से जल से जल साफ करना होगा क्या कुछ बचा है? यह क्या बासिक? ओ, माफ करना मुझे लगता है तुम्हें एक डाइट पर रहना पड़ेगा सोफी ओ, वाँ, इतना पापकॉर्ण और वाग गंद क्या है? यह क्या है? यह तो जल गया है ओ, और यहाँ असली पापकॉर्ण है चलो यह खाते है कितना मीठा आप सब कुछ जानती हो, दादी ओ, वाँ, यह क्या है? ओ, वाँ, यह कितना मस्त है यह अच्छा लग रहा है ओ, यह कितना स्वाधिस्थ है बस अव विश्वस्मिय है यह पापकॉर्ण निश्च तरूप से जीतने का हगदार है हाँ, एक और पॉइंट आ, क्या, वाँ, क्या है? पैनकेक्स? उन्हीं कैसे पकाना है? ओ, क्या फोकस है ऐसा लगते कि लड़ाई चल रही है यह दूद में दो अंडे जोडने का समय है और हाँ, थोड़ा आटा अब मैं अपने प्रोफेशनल मिक्सर में आटा को मिला दूँगा मुझे लगता है कि यह दूद भी मेरी लिए होगा वाँ तुम जल्दी खुशोरे हो मेरा वेस्ट भी बुरा नहीं करेगा मैं खुद आटा गुनने में सक्छम हूँ हाँ, हमें दूद जोडने की जर्वत है और क्या? आ, आटा, बिलकुल और अंडे मैं इसे शेल के साथ बना सकती हूँ अब हमें सब कुछ मिलाने की जर्वत है कुछ भी मुश्किल नहीं लगता है बस कुछ अच्छी बैटर है तो यह पैन में बैटर को डालने का समय है बस और अब हमें चौकलिक पेस्ट की जर्वत है मैं इसे एक पैनकेक पर फैलाऊंगी और मैं उपर एक और के साथ कवर करूंगी वे एकदम सही निकले है क्या? वह क्या कर रहा है? और मैं यहां हरा डालूँगा बस पूरा सेट चलो इसे थोड़ा हिलाए इस तरह और इस तरह हरे हाँ देखो मैं कैसे कर सकती हूँ दादी बहुत कुछ कर सकती है लेकिन आप अपने पैनकेक को ड्रॉ नहीं कर सकती अब मैं सिर्फ एक पैनकेक नहीं बलकि आर्ट का काम करूंगा और अब आखिरी टाच और सोफी का चेत्र तयार है क्या? उनके पास सबकुछ तयार है और मेरे पास यह आजीब बैटर है ठीक है? बस यह से पैन में डाल देती हूँ जो होगा सो होगा अच्छा सोफी क्या तुम पहले से बुखी हो? आगे बढ़ो शुरू करो तुम्हारे हिम्मत कैसे हुई? यह फिर से शुरू हो गए यह कैसे गंध है? अरे नहीं, मेरे पैनकेक में आग लग गई है मुझे तुरंती से बंद करने की जरुवत है अब तुम हारने वाले हो यह कैसी गंध है? आगे तुमने क्या किया है मेंगी? ओ, मुझे लगता है कि मेरा पैनकेक तयार है वाँ! हाथ ने कितना बड़िया काम किया है और क्या महक है? एक मिनट रुको क्या कुछ फिर से चल गया है? यह मेंगी का पैनकेक है? वाँ! वाँ, और इसका स्वाद गैसा है, बहुत स्वादिस्ट है, एक मिनट रुको, ये दादी के पैनकेक्स है, अरे हाँ, अंदर चॉकलेट है, जैसा मुझे पसंद है, वे बहुत स्वादिस्ट है, मैं अपने आपको रोग भी नहीं सकती, दादी, आप बस कमाल के हो, ये सबसे अच्छा डेश है, ओ धन्यवाद सोफी, तुम्हें मुझे सीखने की जरुवत है शेफ, बस या रहा, मुझे ये जैली चाहिए, जैली मैं या कर सकती हूँ, बस जेलेटिन लेना है, अधिक चीनी, और निश्चित रूप से पानी भी, चलो इन सब को मिलाते हैं, यहाँ बहुत सारे अलग-अलग स्वाज और रंग की जेली होनी चाहिए, हाँ, एकदम रंगी, यह फॉर्म एकदम सही है, तो हम पहली परत भरेंगे, और मैं अपनी जेली में घर का बना स्ट्रॉबेरी जैम मिलाऊंगी, इसे अच्छे से मिलाना है, हाँ, इस तरह से, और अब मुझे अपने पर्स से कुछ चाहिए, नकली दाथ, नहीं, ओल और काटा, नहीं, यह भी नहीं, और यहाँ मेरा साचा है, यही मैं अपनी जेली डालूंगी, अरे नहीं, मुझे छीक आ रही है, आची है, मेरा चश्मा, मैं कुछ भी नहीं देख पा रही हूँ, मैं जेली को रेफ्रिजरेटर में रखने जा रही हूँ, और फिर तब उसकी तलाश करूँगी, ओ, मैं कहा हूँ, यहाँ गर्मी है, और अब यहाँ बहुत ठंड है, और अब यह बहुत नम है, जेलेटिन, नहीं, गमी बेटर है, हेलो मिस्टर बेयर, हाँ, मैंने मेरे दोस्त को खा लिया, मुझे माफ करना मिस्टर बेयर, मैं तुम्हें एक प्लेट पर रखूँगा, और मैं एक खाऊँगा, हाला कि मुझे नहीं खाना चाहिए, थोड़ा यहाँ, यहाँ, और यहाँ, फिर से, हाँ, और अधीक, किसी चीज की कमी है, हाँ, बिल्कुल, स्ट्रॉबेरी पूरी तरह से मेरे गमी क्यूब के लिए सही होगा, हीचो, ओ, यह बहुत अच्छा निकला, और आप अन्य परते, बहुत सुन्दर, अब बस इसे सजाना ही बचा है, स्ट्रॉबेरी एक दम सही है, और अब यह स्वाद श्क्रीम, मैं प्रतेक परत को सजाऊंगी, और उपर से कुछ और स्ट्रॉबेरी, इस तरह से एक दम सही, ओ, मुझे लगता है कि दादी वापस आ गई है, दादी, रुखो, यहां तुम्हारा चश्मा है, क्या, अब सब ठीक है, आधन्य वाग बेन, तुम कितने अच्छे लड़के हो, और यह कि इस तरह के पोधे हैं, आप केवल जैली को यहां रखना है, वाँ, चलो देखते है, तेस तुमारा क्या कहना है? वाँ, बहुत सारी जेही है, कहां से शुरू करूँ? मैं इस क्यूब से शुरू करूँगी, ये गमी बेर है, मुझे वे बहुट पसंद है, मैं एक ही बार मे पूरा क्यूब ले लूँगी अरे, वे बिखड गये है और क्यूब खाली है इससे काम नहीं चलेगा चलो दादी की जेली को चकते हैं यह बहुत ही सक्त है बहुत ही ज़्यादा सक्त यहां तक कि काटा भी इसके अंदर नहीं जा रहा है उफ ठीक है, मुझे अपने हाथों से काम करना होगा लेकिन, यह अंदर क्या है? दादी, यह आपका चश्मा है अच्छा, तो जेली केक, अब तुम्हारी बारी है वो अब कितना मज़ेदार तरीके से हिल रहा है चलो इसे ट्राई करते हैं जेली, स्ट्राउबेरी और क्रीम एक साथ इतने अच्छी तरह से चलते है यह बहत स्वादिश्ट है, तीना तुम जीत गई हो, मुझे और चाहिए हाँ, इसके खराब होने का तो सवाल ही नहीं उठता हाँ, अब मुझे आइस क्रिम चाहिए क्या आप इसे मेरे लिए त्यार कर सकते हैं? एक दम आसान, या बोतल वाला दूद? नहीं, मुझे सबसे ताजी सामगरी चाहिए हेलो गाई, ताजा दूद के लिए धन्यवाद अब मैं इस दूद को अपने पेशेवर मिक्सर में चीनी के साथ मिलाओंगी अब मैं इसे साचों में डालूंगी और स्टिक डालूंगी चलो, इस मोल्ड को इस कटूरे में डालते हैं और मेरे सुटके से कुछ निकालते हैं लेक्विड नाइट्रोजन तुरांत आइस्क्रीम को फ्रेज कर देगा टीना, तुम फिर से चीजों को मुश्किल बना रही हो देखो और सीखो, हम आइस्क्रीम को एक तरह रख देंगे और इस विच हम डूद, आठा, चेनी और अंडे से वाफल बनाएंगे अच्छे सी सबको मिला देना है और आप वाफल मेकर में बैटर डालेंगे और थोड़ा इंजार करें और जब वाफल थोड़ा गर्म ही हो हम इस शेप का उप्योग करके इसे एक कोन बनाएंगे एक दम सही कोन एक दम सही और अब मैं आइस्क्रीम को रेफ्रिजरिटर में रख दूँगी इसे अच्छे से जमने देती हूँ बस थोड़ा इंजार करना है दूद यह बहुत मुश्किल है हाँ बिलकुल एक आइडिया है मैं यह स्प्राइट ले लेता हूँ और उसमें यह स्टिक लगा देता हूँ और अब मैं इसे फ्रीज कर दूँगा दादी, क्या आप सो गई है? क्या, क्या? मैं सो गई थी मुझे जगाने के लिए धन्यवाद बिल मेरी आइस्क्रीम जम गई है और अब मैं अपना फ्रीज कर दूँगा एक दम सही पॉपसिकल हाह, सही करना मेरे बाएं हाथ का खेल है और यह इस तरह से एक दम सही है ठीक है दादी, अब बस आइसिंग के साथ पॉपसिकल को कवर करना ही बचा हुआ है और उन्हें सुन्दर जानवरों का रूप देने के लिए थोड़ा सा जाना है, फेजी से जरूर पसंद करेगी मुझे पता है कि फेज को क्या पसंद आएगा अब मैं अपने आइस्ट्रीम से कुछ बॉल बनाने जा रही हूँ बस मुझे यही चाहिए और आइस्ट्रीम सच में स्वाधिस निकला क्या तुम इसे ट्राइ करना चाहते हो बेन? माफ करना दादी, मैं व्यास्ट हूँ यह ऐसे नहीं निकलेगा उफ, मैंने ऐसा नहीं सोचा था हाँ, हाँ, मैं एक चेंड सॉस से बोतल काट दूँगा तारे एक्स्ट्रास को निकाल दूँगा और मेरी आईस्क्रीम तैयार है बहुत बढ़िया इसे खाओ फेज वाँ, यह बहुत अच्छा है और यह क्या है? भारी यह बुरा नहीं लग रहा ओ, यह गिर गया तोट गया उप्स, उफ, इतना सारा कौन सा पॉप्सिकल चुनना चाहिए? वाँ, चलो इस पिक को लेती हूँ गुलावी है यह बहुत स्वादिस्ट है और इतना प्यारा भी है और दादी ने कैसा किया है? वाँ, मेरी ड्रॉइंग की तरह यह तो जैसा मैंने सोचा था वो उससे भी अच्छे स्वाद का है दादी आप जीत रही है अरे हाँ, एक बाइट लो टीना चिन तामत करो तो, मुझे अपने फेवरिट स्कीटल्स के साथ केक चाहिए आसान, यहाँ जरूरी बात है कि किसी भी कैंडी को छोड़ना नहीं है हमें जितना संभब हो, उतना केक की सता को सजाने की जरूरत है फिरवत तुरन वह बन जाएगा जूसे होना चाहिए और कैंडी गीरे ना, इसके लिए मैं कुछ और करूंगी ऐसा करने के लिए, मुझे दो तयार करने की जरूरत है हमने आटा लिया, अंडा और दूद लिया और बस इन सब को आपस में मिला देना है लगभग हो गया बस केवल इसे अच्छी तरह से गुन्द में और लंबे स्लाइस में काट नहीं बचा है बस इस तरह से देखो, यह कितना अच्छा दिख रहा है और इस तयार धारियों के साथ मैं कैंडिस को बन कर दूँगी और उसके बाद केक अवन में चला जाएगा मैं कितना अच्छा खाना बनाती हूँ अब मैं आराम कर सकती हूँ खाना बनाते समय कौन सोता है यह बहुत गलत है खैर तुम्हें मेरा केक कैसा लगा जरा देखो तो कितना रंगीन और चमकदार है लेकिन अभी यह पूरा नहीं हुआ है मैं चाहता हूँ कि पूरा केक चमकीला और रंगीन हो जाए ऐसा करने के लिए मुझे खेयर ड्रायर की जर्वत है जिसके मदद से मैं स्किटल्स कैंडी को पिखलाऊंगा एक दम सही अब थोड़े कैंडी ऊपर से डाल देता हूँ बेली सिमो हाँ थोड़ा और इधर डाल देता हूँ लगता है केक बन गया है इसे आवन से बाहर निकाले का समय आ गया है मुझे यकीन है कि बैटी पक्का से इस चमतकार को पसंद करेगी मुझे इसे इतने लंबे समक्तंग नहीं करना चाहिए था लेकिन मेरा केक अभी भी सबसे अच्छा है तुम्हें मेरी मूर्ती कैसे लगी? मुझे लगता एक मास्टर पीस है अरे हाँ, रुको, मुझे भी केक सजाना है तो मैं किसका इंजार करी हूँ? मुझे केक को कैंडी से सजाना है और मैं इसके लिए खास गन का इस्तेवाल करूँगी और बस इस तरह से चला दिया बढ़िया आरे नहीं, ये कैसे? लेकिन इसे कैसे मैनेज करे? ओ! मुझे केक पर कैरनी चाहिए थी पोरे कमरे में नहीं बैटी, ये चुनने का समय के विजिता कौन होगा? हाँ, सभी केक बहुत खुबसूरत है सिवा इसके की एमा ने क्या बनाया है? शायद इसका मतलब ये स्वादिष्ट हो? पर ऐसा नहीं है, सामाने केक चलो देखे कि बीच में मेरा क्या इंजार कर रहा है? ये तो थोड़ा अलग सा लग रहा है और बहुत स्वादिष्ट है दादी आप केवल शेफ जैक के केक को चकना ही बचा है बेशक वो औवास्त्विक रूप से अच्छा दिख रहा है हाँ, इसका स्वाद भी उतना ही बढ़िया है काश में जल से जल हर कैंडी को खाव पाती ये लाजवाब है जैक, तुम जीत गए? ये, मैं जानता था कि मैं जीतूंगा इस बार मुझे तरभूज का केक चाहिए ये मेरे कलिनरी स्कील के लिए बहुती दिल्चास चुनाती है मुझे उमीद है कि मैं पूरे तरभूज से तरभूज केक बनाने का तरीका खोच पाऊंगा मुझे यकीन है कि पहले मुझे सभी छिलके से छुटकारा पाने की जरुवत है और केक के लिए मुझे केवल गुदा चाहिए बस इस तरह से ये त्यार है अब मुझे तरभूज को गोल टुकडों में काटने की जरुवत है हाँ, बिलकुल इस तरह से देखो अब इसे गोल गोल टुकडों में काट लिया बढ़िया और मुझे शायद परिशान होने की कोई जरुवत नहीं है तरभूज के साथ सब कुछ बहुत आसान है इसे बस आदिय में काटना ही काफी होगा और फिर आदिय में इसे एक के अंदर थोड़ा सा जिलेटिन मिलाएंगे जरूरी बात यह है कि यह सब कुछ बहुत सावधानी से करना है और फिर अच्छे से इसको मिला दिया इस तरह से दादी यह बहुत अच्छा है मैं भी वही करूंगे जो शैफ में किया है मैं तर्बूज को डायमन पिकेक से तोड़ दूँगी अरे सावधान रहो सब कोछ इधर धरूर रहा है माफ करना मैं कुछ ज़्यादा जोश में आ गई थी लेकिन चिंतामत करो तर्बूज लगभग हो चुका है तर्बूज का बचा हुआ भाग देखो कितना स्वाधिश लग रहा है लेकिन बैटी को साधरन तर्बूज परोशना अच्छा नहीं है अगर मैं तर्बूज को अलग-अलग स्वाधिश चीजों से सजाओं तो ये ज़्यादा स्वाधिश होगा तब यह केक की तरह अधिक दिखेगा जराईसित देखो मार्शमेलो और गमी बेर की साथ ये कितना अच्छा दिख रहा है हाँ कुछ खास नहीं लेकिन हर कोई जानता है कि असली केक में कई परति होनी चाहिए इसलिए इस विशेश पहलू पर ध्यान देना कुछ रंग भी डाल दे तो अच्छा रहेगा मेरा केक नीचे हरा और उपर लाल होगा रंगों का बढ़िया कॉम्बिनेशन बुरा नहीं लग रहा है और यहां मेरी तर्बूज जेली तयार है तुम मेंसे किसी को अंदाजा नहीं होगा कि तर्बूज का केक कैसे बनाया जाता है हाँ बिल्कुल नहीं मेरा केक ज़्यादा स्वाधिस्ट है क्योंकि मैंने इसे असली तर्बूज की तरह पेंट किया है और मैं इसे एक केक की तरह सजाऊंगा और आखे बनाऊंगा देखो कितना प्यारा केक तयार हुआ है बेटी या चुणने का समय है कि तुम कौन सा केक खाना चाहती हो वाव एमा तुमने क्या किया है केबल तर्बूज में कैंडी फसा दिया हाँ बेशक इसमें भी मेनत लगा होगा लेकिन दूसरों ने बहुत अधिक प्रयास किया है और इसका स्वाद भी कुछ खास नहीं है उफ, चलो देखते है शैप ने क्या बनाया है आ, यह केक तो कमाल का लग रहा है बहुत अच्छा लेकिन क्या यह वाख़े इतना स्वादिस्ट है यह केक बस अद्बूद है अब बस वह चकना बच्चा है जो मेरी प्यारी दादी ने मेरे ले तयार किया है बनावट तो जेली की तरह दिख रही है कितना मज़ेदार है यह वास्ता में तर्बूद चेली है हाँ और मुझे यह बहुत पसंद आया दादी इस बार आप जीत रही है ओरे मुझे पता था मैं ही जीतूँगी इस बार मेरी गुडिया के साथ मेरे लिए एक केक बनाओ मुझे लगता है कि एक दिल्चस्प चुनाती होगी यह मुश्किल होगा वास्ता में सब कुछ बहुत आसान है आँ मेरे पास एक आइडिया है कि इसे कैसे बनाया जाए बैटी ठीक केक पर इसके लिए मैं फलो की एक पूरी टोकरी का उप्योग करूँगी नहीं तो केक मेरी पोती की तरह मीठा नहीं होगा चलो देखे कि साधरन फलो का इस्तेमाल करके चेहरा कितना प्यारा बना सकते है मैं कीवी, स्ट्रावबेरी का इस्तेमाल करूँगी जराईसे देखो कितना अच्छा है अब बस इसके बाल बनाने बचे है हाँ, इस तरह से हाँ, आइडिया अच्छा है लेकिन ये बैटी जिसा बिल्कुन नहीं दिख रहा है मुझे भी फल और बेरीज बहुत पसंद है लेकिन अब इस सब के लिए बहुत देर हो चुकी है अब केक पर काम करना शुरू करने का समय आ गया है ऐसा करने के लिए मुझे पहले अपने हाथों की जर्वत है बेश आखों की बीना चेहरा कैसा? हाँ, हमें आखी को चिपकाने की जर्वत है हमें गमी मू और वैसे ही गमी बालों के बारे में भी नहीं भूलना चाहिए हाँ मुझे लगता यह बहुत प्यारा बना है अब इसके थोड़े चे बाल बना देती हूँ हाँ यह थोड़ा ढरावना दिख रहा है काम शुरू करने से पहले मुझे केक की आकार को बदलने और इसे गोल बनाने की जर्वत है मैंने यह जल्दी कर लिया अब मुझे एक गुडिया चाहिए जो मैं इस केक में लगाऊंगा और केक के पास एक शाही ड्रेस भी होगा बस इसे खत्म करने की जर्वत है बेशक इसके लिए क्रीम या विप्रीम एकदम सही रहेगा लेकिन यह प्लास्टिक है इसे खा नहीं सकते ओ, मुझे डिस्टाम मत करो खैट, त्यारी हो गई है आपके बन मीठे सिरफ को एक विशेश साचे में डालना बचा है जो इसे सुन्दर बना देगा हाँ, देखो कूकिंग के समय यह शायद मेरा पसंदी रक्षन है मुझे अच्छा लगता है जब कोई अपना केक इस तरह दिखाता है बस थोड़ा और स्प्रिंकल्स डाल देता हूँ यहाँ हाँ, बहुत बढ़िया तो चलो आप शुरू करें मुझे पूरा यकीन है कि मेरा केक ही बैटी को पसंद आएगा वाँ, बहुत सुन्दद, देखते हैं बैटी की से चुनती है वाँ, मुझे सभी केक पसंद है लेकिन मैं अपनी दादी दोरा बनाए केक से शुरू करूंगी उनका केक अच्छा लग रहा है चलो देखें, क्या यह सही है? स्वादिश्ट, यह बहुत अच्छा है लेकिन किसी चीज की कमी है एमा, तुमने क्या बनाया है? इस केक का इतना धरावना चेहरा क्यों है? नहीं, यह बिल्कुल भी मेरे तरह नहीं दिख रहा है आशा है कि इस केक का स्वाद कम से कम अच्छा होगा वैसे यह स्वादिश्ट हुआ करता था? यह पता लगाना बाकी है कि शैफ जैक ने मेरे लिए क्या तियार किया है? देखने से उसका केक अच्छा लग रहा है क्योंकि मैं वास्तो में गुडिया के तरह दिखती हूँ यह देखना बाकी है कि क्या यह केक इतना स्वादिश्ट है? यह कमाल का है जैक तुम्हारी जीत पर बधा आई कितना अच्छा है यह हाँ यह आसान था